जय श्री राम। प्रिय भक्तों, प्रिय भक्तों, अगर आपको सुख चाहिए, शांति चाहिए तो आपको यह नाम बोलना ही पड़ेगा। इस नाम के, इस एक शब्द के बोले बिना आपको स्वप्न में भी सुख नहीं मिल सकता, चाहे आप करोड़ों उपाय कर लेना। आज की वीडियो हमने रामचरितमानस के उत्तरकांड से ली है। एक एक शब्द इस वीडियो का आपको परम सुख और शांति देगा, क्योंकि जिस सुख की हम बात कर रहे हैं वो सुख आपको यहीं इस, इस नाम, इस शब्द के बोलने से मिलेगा। काक भुशुंडी जी पक्षीराज गरुड़ से कहते हैं, हे पक्षीराज गरुड़, अब मैं आपसे अपना निजी अनुभव कहता हूँ। प्रिय भक्तों ध्यान दीजिए, अनुभव अपना बता रहे हैं, क्योंकि अनुभव बहुत बड़ी चीज़ होती है। जब किसी का अनुभव होता है, वो अपनी बात बताता है तो उसके ऊपर पूरा विश्वास हो जाता है। कहते हैं वो यह है कि भगवान के भजन बिना, भक्ति बिना, naam jap बिना कलेश दूर नहीं होते। हे पक्षीराज सुनिए, श्री राम जी की कृपा बिना श्री राम जी की प्रभुता नहीं जानी जाती, और प्रभुता जाने बिना उन पर विश्वास नहीं होता, विश्वास के बिना प्रीति नहीं होती, और प्रीति बिना भक्ति वैसे ही दृढ़ नहीं होती जैसे हे पक्षीराज जल की चिकनाई ठहरती नहीं। गुरु के बिना कहीं ज्ञान हो सकता है अथवा वैराग्य के बिना कहीं ज्ञान हो सकता है। इसी तरह वेद और पुराण कहते हैं कि श्री हरि की भक्ति के बिना क्या सुख मिल सकता है। हे तात, स्वाभाविक संतोष के बिना क्या कोई शांति पा सकता है? चाहे करोड़ों उपाय करके पच पच मरिए, फिर भी क्या कभी जल के बिना नाव चल सकती है? संतोष के बिना कामना का नाश नहीं होता, और कामनाओं के रहते स्वप्न में भी सुख नहीं हो सकता प्रिय भक्तों। और श्री राम के भजन बिना कामनाएं कहीं मिट सकती हैं क्या? बिना धरती के भी कहीं पेड़ उग सकता है क्या? विज्ञान अर्थात तत्व ज्ञान के बिना क्या संभव आ सकता है? आकाश के बिना क्या कोई अवकाश यानी पोल पा सकता है? श्रद्धा के बिना धर्म का आचरण नहीं होता। क्या पृथ्वी तत्व के बिना कोई गंध पा सकता है?
तप के बिना क्या कोई तेज फैल सकता है? जल तत्व के बिना संसार में क्या रस हो सकता है? पंडित जनों की सेवा बिना क्या शील सदाचार प्राप्त हो सकता है? हे गोसाई, जैसे बिना तेज अग्नि तत्व के रूप नहीं मिलता, निज सुख आत्मानंद के बिना क्या मन स्थिर हो सकता है? वायु तत्व के बिना क्या स्पर्श हो सकता है? क्या विश्वास के बिना कोई भी सिद्धि हो सकती है? इसी प्रकार श्री राम के भजन बिना जन्म मृत्यु के भय का नाश नहीं होता। बिना विश्वास के भक्ति नहीं होती और भक्ति के बिना श्री राम जी पिघलते नहीं, और श्री राम जी के कृपा के बिना जीव स्वप्न में भी सुख शांति नहीं पा सकता। प्रिय भक्तों, वास्तव जिंदगी में तो भूल ही जाइए। तो अगर आपको सच्चा सुख और शांति चाहिए तो केवल और केवल राम भजन कीजिए, राम नाम का जप कीजिए। जिस भी भगवान नाम पर आपका विश्वास है उसी नाम को जपिए, क्योंकि अगर सुख मिलेगा तो केवल और केवल राम कृपा से, और राम कृपा तब होगी जब आप राम नाम का जप करेंगे, भक्ति करेंगे। प्रिय भक्तों, हर वीडियो में हम बताते हैं इस कलयुग में दुखों से बाहर निकलने का एकमात्र रास्ता है राम नाम का जप। कोई भी और तरीका था ही नहीं और ना ही है और ना ही होगा। तो आप जितना जल्दी इस नाम को जपना शुरू कर देंगे उतना ही जल्दी समझ लीजिए आपको दुखों से छुटकारा मिल जाएगा। कोई आपका प्रश्न हो कमेंट कीजिएगा। अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय श्री राम प्रिय भक्तों।